आज का जो नाश्ता है बहुत ही आसान है बनाना और खाने में बहुत ही टेस्टी। आप इस नाश्ते को ऐसे भी खा सकते हैं चाय के साथ, चटनी के साथ और इसका चाट भी बना सकते हैं और मेहमान को भी खिला सकते हैं। जब भी कोई अचानक आ जाए तो आप उन्हें आप ये बना कर दे सकते हैं। पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। उसके लिए मैंने तीन आलू को छील कर धो लिया है। अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। हमें सारे आलूओं को कद्दूकस कर लेना है। ये नाश्ता बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था तो आप भी एक बार ट्राई करिएगा। अगर आपको पसंद आता है ये नाश्ता, उसके बाद वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब इसे हम पानी में मैंने डाल दिया था। अब हम इसे निचोड़ लेंगे इस तरह से और इसे हम अलग रख लेंगे। तो इस तरह से मैंने सारे आलूओं को निचोड़ कर अलग रख लिया है। अब हमें इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था। उसके बाद इसे हम एक बाउल में डालेंगे। इसका पानी काफ़ी सूख चुका है तो इसे मैंने एक बाउल में डाल दिया है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर का डाला है। काली मिर्च का पाउडर डाला है आधा चम्मच, चिली फ्लेक्स आधा चम्मच डाला है। साथ में मैंने ढेर सारा धनिया की पत्ती डाला है। इसके अलावा दोस्तों इसमें मैंने कोई मसाला नहीं डाला है, फिर भी ये रेसिपी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसे हम अच्छे से इस तरह से हम मिला लेंगे। अच्छे से इसे मिलाने के बाद मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा इसमें कॉर्नफ्लोर और डालना चाहिए, तो मैंने आधा चम्मच के करीब और डाल दिया था इसमें और अच्छे से मिला लिया था। हमें इसमें नमक, हमने अभी तक इसमें नमक नहीं डाला है। नमक को हमें लास्ट में डालना है, तो स्वाद के अनुसार हमने इसमें नमक डाल दिया है और इसे हम मिला लेंगे। दोस्तों आप इसमें नमक लास्ट में ही डालिएगा, क्योंकि अगर आप पहले डाल देंगे तो ये पानी छोड़ देगा। अब हमने तेल मीडियम गरम कर लिया है, उसमें एक एक चम्मच ये मिश्रण आलू वाला डाल देंगे और कोशिश करेंगे कि ये गोल शेप में आ जाए। इस तरह से मैंने डाला है, दो ही डाला है एक बार में। और हमें इसे उलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन करना है और इसे पका लेना है। आप इस नाश्ते को शाम के समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं, बहुत ही ये टेस्टी लगता है। चाय के साथ, चटनी के साथ खा सकते हैं। इसके बाद अगर आपका मन चाहे तो इसका टिक्की चाट भी बना सकते हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज का नाश्ता बहुत ही टेस्टी और इजी है। देखिए ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी था। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले वीडियो में कुछ इसी तरह की सबसे आसान सी रेसिपी लेकर, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.